पीएम नरेंद्र मोदी ने कांग्रेस पर आरोप लगाया कि वे संविधान और आरक्षण को लेकर झूठ फैला रही है। उन्होंने महाराष्ट्र के सोलापुर में रैली को संबोधित करते हुए कहा कि ओबीसी प्रतिनिधित्व के नाम पर ये लोग झूठ फैला रहे हैं। इनकी सच्चाई सामने आ गई तो बौखला गए हैं। आपने देखा होगा कि ये लोग सिर्फ मोदी को गाली दे रहे हैं। इनके पास चुनाव में कोई मुद्दा ही नहीं बचा है। कांग्रेस ने दशकों तक SC, ST और ओबीसी से जिस तरह से विश्वासघात किया है, उसके चलते ये लोग उससे नाराज हैं। उन्होंने आगे कहा कि ये लोग झूठ फैला रहे हैं कि संविधान बदल देंगे और आरक्षण खत्म कर देंगे। मैं पहले ही कह चुका हूं कि खुद बाबा साहब अम्बेडकर चाहें तो संविधान को बदल नहीं सकते। सैकड़ों सालों तक जिसके साथ अन्याय हुआ, हमारे पूर्वजों के पाप किए होंगे। मेरे लिए प्रायश्चित का अवसर है, इसलिए आरक्षणों को जितनी ताकत मैं दे सकता हूं उसके लिए प्रतिबद्ध हूं। मैं आज ज्यादा से ज्यादा सीटें इसलिए मांग रहा हूं कि SC, ST और ओबीसी के आरक्षण में खेल न हो सके। पीएम मोदी ने आगे कहा कि इन लोगों को आरक्षण का बड़ा हिस्सा माइनॉरिटी को देने से खेल खेला है, इसलिए आपसे मैं आशीर्वाद मांगने आया हूं कि मोदी की मजबूत करो। महाराष्ट्र में विपक्षी गठबंधन पर हमला बोलते हुए कहा कि कांग्रेस के 60 सालों से राज में है, ज्यादा SC, ST और ओबीसी के परिवार के ही सबसे ज्यादा हालात खराब हो रही है। गांव के बाहर झुग्गियों में रहने वाले लोग आखिर कौन है? हमारे दलित समुदाय के लोग ही हैं। आज उन लोगों को पहले लाभ मिल रहा है जो दशकों से पिछड़े हुए हैं। हम मानते हैं कि देश के संसाधनों पर पहला अधिकार उन लोगों का है जो आखिरी पंक्ति में है। महात्मा गांधी भी ऐसा ही कहते हैं। पीएम मोदी ने आगे कहा कि मुफ्त राशन, बिजली, गैस सिलेंडर और आवास जैसे जरूरतें इन्हीं वर्गों को सबसे ज्यादा थी, इसलिए हम उन योजनाओं को लाए हैं बिना किसी भेदभाव के लागू किया है। पीएम मोदी ने आगे कहा कि इन स्कीमों से जुड़े हमारे समाज घर घर पहुंची है। प्रधानमंत्री ने इस दौरान कमजोर आर्थिक वर्ग को मिलने वाले EWS आरक्षण का भी जिक्र किया है। उन्होंने कहा कि हमारे SC, ST और OBC के लोगों का हक मारे बिना समान वर्ग के गरीबों को आरक्षण दिया जाएगा। khabrichaukhat की रिपोर्ट।